दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगा चेन्नई और मुंबई के बीच होने वाले महा मुकाबले के बारे में दोनों टीमों में कौन किस पर ज्यादा भारी है दोनों टीमों के प्लेइंग 11 के बारे में और अंत में मैं आपको बताऊंगा कुछ खास तो वीडियो में अंत तक ब इंडियन प्रीमियर लीग के मुकाबले खेले जा रहे हैं। वहीं इस लीग के बारवे मुकाबले में मुंबई इंडियन्स बनाम चैन्नेई सुपर किंस के बीच भिडंत होगी। दोनों टीमों के बीच यह मुकाबला शनिवार को मुंबई के वानखेडे स्टेडियम में खेला जाएगा। इस मुकाबले में रोहित शर्मा और एमेस धोनी बतौर कप्तान मैदान पर उत्रेंगे। चैन्नेई और मुंबई की टीमें IPL की सबसे सफल टीमें रही हैं। अब तक हुए 15 IPA टाइटल में से 9 टाइटल इन ही दोनों टीमों ने जीते हैं। ऐसे में इन दिगज टीमों का मुकाबला हर बार दिल्चस्ट होता है। IPL में इन दोनों टीमों के हेड टू हेड आकरे देखें तो मुंबई इन्डियन्स की टीम थोड़ी आगे नजर आती है। इन दोनों टीमों के बीच अब तक 36 मुकाबले हुए हैं। इन में सीज के ने 15 और मुंबई इन्डियन्स ने 21 मुकाबलों में जीत हासिल की है। अगर IPL 2023 में दोनों टीमों के बारे में बात करें तो मुंबई ने एक और चन्नई सुपर किंस ने दो मुकाबले खेले हैं। जिसमें मुंबई को अपने पहले ही मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा। वहीं चन्नई ने अपने दूसरे मुकाबले में लखनव को मात दी। तो चलिए बताते हैं आपको दोनों टीमों के प्लेइंग 11 के बारे में। चेन्ने की संभावित प्लेंग 11, डेवोन कॉन्वे, प्रुतुराज गायकवाड, मोहीन अली, अमबाती रायुडू, महेंद्र सिंह धोनी, बेन स्टोक्स, प्रविंद्र जडेजा, शिवं दुबे, दीपक चाहर, ड्वेन प्रेटोरियस, सिमर्जीत सिंह। अब मैं बताने जा रहा हूँ IPL के एक अनोखी फैक्ट के बारे में, क्या आपको पता है, धोनी ने IPL में सबसे ज्यादा छक्के लगाए है, लास्ट के चार ओवरों में। जानकारी के बारे में पता थी, कॉमेंट में जरूर बताएं। जानकारी के बारे में?